नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो आप में से बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं कि gleam giveaway के अंदर में जो विनर होते हैं हमेशा शहरों से क्यों होते हैं, गांवों से या विलेजेस से क्यों नहीं होते। तो हमेशा ये सवाल आपके दिमाग में आता है, बहुत सारे लोग ये सवाल का जवाब जानना चाहते होंगे और हमेशा लोग मुझसे पूछते भी रहते हैं अपने मैसेज के थ्रू या डीएम के थ्रू कि सर ये वाकई में ऐसा क्यों होता है कि जो विनर होते हैं वो हमेशा शहरों से होते हैं, बड़े शहरों से होते हैं या बड़े महानगरों से होते हैं, लेकिन गाँवों से कभी नहीं होते। तो दोस्तों आज इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं कि ऐसा क्यों होता है, क्या इसके पीछे कारण, और मैं पूरे प्रूफ के साथ बताऊंगा जो एक्चुअल विनर हैं हमारे टी मैक्स सुपर संडे या टी मैक्स मेगा गिव अवे या टी मैक्स फैम के जो एक्चुअल विनर हैं उनका मैं एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है, क्या है इसके पीछे सच्चाई और क्या वाकई में gleam giveaway में कोई विलेजेस से कोई विनर नहीं होता क्या। तो चलिए दोस्तों देखते हैं, आगे मैं बताऊंगा इसके बारे में पूरे डिटेल। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमारे चैनल पे टोटल अभी तक विनर कितने हो चुके हैं। जैसा कि आप जानते हैं T Max mega giveaway, T Max super Sunday, T Max fam है और टी मैक्स हमने जय हिंद स्पेशल भी रखा था। तो अभी तक हमारे चैनल पे जो टोटल विनर हो चुके हैं वो हैं 68, जैसा कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। T Max mega giveaway 1 and 2 में 20 थे, T Max super Sunday 1 2 31 में अभी तक जो हो चुका है उसमें 45 विनर्स थे, T Max fam 1 and 2 में 2 थे और टी मैक्स जय हिंद स्पेशल में 1 थे, यानी टोटल थे 68 विनर्स थे इसके अंदर में। और एक चीज़ जान के बिल्कुल हैरान हो जाएंगे कि मैंने क्या किया, उसमें जो भी विनर थे उसमें से मैंने अलग कर लिया जो गांव से थे और उसको अलग कर लिया जो शहरों से थे। तो आप जान के हैरान हो जाएंगे कि कितना बड़ा फ़र्क है। आपके स्क्रीन पे ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, तो आप देख सकते हैं कि मेट्रो सिटीज़ में टोटल जो हमारे विनर्स थे वो 19 थे और जो विलेजेस से जो विनर आए थे वो थे टोटल 49 विनर्स थे। तो कितना बड़ा फ़र्क है, ऑलमोस्ट 70% और 30% का रेशियो है, यानी 30% जो लोग विनर थे वो शहरों से थे और जो 70% विनर थे वो थे गांवों से। तो बिल्कुल हैरानी की बात है, मतलब आपको भी लग रहा होगा कि पता नहीं ये कैसे हो गया। तो अब मैं बताऊंगा हमारे चैनल पे जो एक्चुअल विनर हैं उनका मैं बिल्कुल एग्जांपल के साथ बताऊंगा, बिल्कुल प्रूफ के साथ बताऊंगा कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि हमने क्या किया, कुछ जो विनर्स हैं उनका gleam का लोकेशन और एक्चुअल लोकेशन मैंने एक चार्ट बनाया। जैसा सबसे पहले एग्जाम्पल देख लेते हैं आप, टी मैक्स सुपर संडे नंबर 16 में जो विनर थे वो थे श्री जी, और उनका जो gleam का जो लोकेशन जो दिख रहा था चैनल पे उसमें दिख रहा था पटना बिहार, लेकिन एक्चुअल लोकेशन जो थी उनकी एक बिल्कुल विलेज है, गांव है नागरी, वो बिहार में ही है और वो पटना से कम से कम 100-150 किलोमीटर दूर है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं बिल्कुल पटना की लोकेशन gleam giveaway में दिख रही है, लेकिन एक्चुअल लोकेशन उनकी नागरी थी।
सेम ऐसा ही है T Max mega give away number दो में, उसमें मोहम्मद हुए थे विनर और उनका जो gleam के अंदर में जो लोकेशन दिख रहा था वो दिख रहा था कोची, लेकिन एक्चुअल लोकेशन था वो कोलाथूर केरला में, और ये कोची से कम से कम डेढ़ सौ से तो दो सौ किलोमीटर दूर था। तो ऐसे ही मैंने ये चार एग्जाम्पल दिए हैं, ऐसे सारे एग्जाम्पल को दिखाना एक साथ तो बहुत मुश्किल था। मैं ये बताना चाह रहा था कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि शहरों से ही विनर होते हैं, गाँवों से विनर सबसे ज़्यादा होते हैं, ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट का रेशियो होता है। तो अब आप समझना चाहेंगे कि ऐसा क्यों होता है कि सेवेंटी परसेंट जो विलेजर्स हैं तो फिर उनके नाम के आगे बड़े-बड़े शहरों के नाम क्यों आते हैं। उसका बहुत बड़ा टेक्निकल रीज़न है। वो रीज़न ये है कि जब आप जैसे ही हमारे चैनल पे जब आप गिव अवे में पार्टिसिपेट करते हैं, पार्टिसिपेट करने से पहले आप लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने का मतलब है जीमेल से भी लॉगिन करते हैं, यानी ईमेल आईडी से, या हो सकता है फेसबुक लॉगिन करते होंगे या आप ट्विटर लॉगिन करते होंगे। तो जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो आपकी जो ईमेल आईडी है वो बिल्कुल रजिस्टर्ड हो जाती है, और जो आपका स्मार्टफोन होता है या आपका लैपटॉप होता है या डेस्कटॉप होता है जिससे आप पार्टिसिपेट करते हैं, उसकी एक आईपी एड्रेस होने की वजह से जो नियरेस्ट सर्वर होता है उस नियरेस्ट सर्विस की लोकेशन लेता है gleam giveaway का जो वेबसाइट होता है। अब आप समझेंगे एक जैसे मान लीजिए नागरी गांव है या कोई भी छोटा सा गांव पकड़ लीजिए, वहाँ पे कोई किसी भी कंपनी का कोई सर्वर नहीं होता। जो सबसे नज़दीक आपका जो शहर होगा, जो सबसे बड़ा शहर होगा जहाँ पे सर्वर होगा, तो वो उस सर्वर की लोकेशन दिखाता है, ना कि आपके गांव का लोकेशन दिखाएगा। चूँकि ये जो gleam giveaway जो पार्टिसिपेट करते हैं उसमें जीपीएस के थ्रू कोई लोकेशन नहीं होता, वो आपके आईपी एड्रेस या आपके ईमेल आईडी के आईपी एड्रेस के थ्रू होता है। इसकी वजह से ही होता है कि जब आप गांव में रहते हैं और गांव में रह के जब आप लॉगिन करते हैं, हमारे gleam giveaway में पार्टिसिपेट करते हैं, तो जो नियरेस्ट सर्वर है वो नियरेस्ट सर्वर की लोकेशन दिखाता है, ना कि आपका स्मार्टफोन या आपके डेस्कटॉप या लैपटॉप का लोकेशन नहीं दिखाता, सर्वर को लोकेशन दिखाता है। इसी वजह से ये सारी कंफ्यूजन बनी रहती है। इसीलिए जैसा कि आपने देखा होगा कि जितने भी विनर होते हैं नॉर्मली गांवों से ही होते हैं, लेकिन उनका जो सर्वर होता है वो इस एरिया में गांव में नहीं होता, वो बड़े-बड़े शहरों में होता है। और gleam giveaway उस सर्वर की लोकेशन वो बड़े शहर वाली ही लिखता है, ना कि आपके गांव का लोकेशन लिखता है। इसकी वजह से ही सारी चीज़ें होती हैं और आपको लगता है कि शायद वो गांव से नहीं वो शहर से है, बिल्कुल ऐसा नहीं है दोस्तों। ये भी जो मैंने तीन चार लोगों के या पांच लोगों के नाम लिए हैं वो भी शायद हो सकता है कमेंट बॉक्स में जाके ये चीज़ें बिल्कुल कंफर्म कर देंगे कि मैं जो बोल रहा हूँ बिल्कुल सच बोल रहा हूँ, ऐसा ही होता है दोस्तों। बिल्कुल आप दिमाग में बैठा लीजिए, ऐसा ही होता है दोस्तों। मुझे लगता है शायद इस वीडियो से आपका बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि ऐसा क्यों होता है कि जो gleam giveaway में जो विनर होते हैं वो शहरों से ज़्यादा होते हैं, गाँव से कम होते हैं। बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि गांव से एक्चुअल में ज़्यादा होते हैं, शहरों से कम होते हैं। वो इसका भी एक रीज़न है कि चूंकि सबसे ज़्यादा आबादी जो है हमारे देश में गांव में रहती है, शहरों में कम रहती है। तो क्या होता है कि गांव-गांव तक तो इंटरनेट तो पहुंच चुका है, लेकिन भले सड़कें ना पहुंची हो लेकिन गांव-गांव तक इंटरनेट पहुंच चुका है। इससे आप गांव में भी बैठ के आप सारे आसानी से हमारी एंट्री पूरी कर लेते हैं लेकिन जब आप एंट्री पूरी करने के बाद जब विनर होते हैं तो लोकेशन आपके जो नियरेस्ट सबसे बड़ा सिटी होगा वो दिखाता है। तो दोस्तों आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें जरूर बताएं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं लेता हूं विदा, अपना ध्यान रखें, स्टे सेफ स्टे हैप्पी, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।